हेलो गुड इवनिंग बच्चों, वेलकम टू डाउटनट लाइव। तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई एम श्योर बच्चों आप सब हो फिट और हेल्दी, सब रख रहे हो अपनी सेहत का बहुत अच्छे से ध्यान और बच्चों सब कर रहे हो अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से। तो देखो आपकी पढ़ाई में आज हम पहुंच गए हैं बच्चों अपना चैप्टर नंबर थ्री पर, जिसका है lecture number two PLAYING WITH NUMBERS। तो PLAYING WITH NUMBERS में आज हम करने वाले हैं अपना जो प्राइम है, कंपोजिट नंबर है, उनके बारे में, और साथ ही साथ करेंगे हम अपनी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू। ठीक है, तो थ्री पॉइंट टू एक्सरसाइज के हम क्वेश्चंस करेंगे, साथ ही साथ हम नंबर्स के बारे में जानेंगे। और एक बात मैं आपको बता दूं, क्योंकि आप तो सिक्स्थ के बच्चे हो तो आपने नई नई अपनी क्लासेस ज्वाइन की है, तो आप अपनी सिक्स्थ में ही क्लासेस ज्वाइन किया करो। और आपके जो बड़े बहन भाई है, मान लो कोई सेवन्थ में क्लास अटेंड कर रहा है और सेवन्थ से एट्थ में हो गया है, तो उनको अपनी क्लासेस क्या है थोड़ी चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि सिक्स्थ वाला अगर सेवन्थ में चला गया है तो अब उसको सेवन्थ की अटेंड करनी है, सेवन्थ वाला एट्थ में आ गया है तो अब उसको एट्थ की अटेंड करनी है। तो अगर आपके बड़े बहन भाई हैं जो अलग अलग क्लासेज में हैं तो उनको अपनी क्लास अब क्या करने की ज़रूरत है, चेंज करने की ज़रूरत है, स्विच करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इस क्लास के बाद में बच्चों आपको टाइम टेबल भी बताऊंगी। मंडे से आपका जो टाइम टेबल है वो थोड़ा सा चेंज होने वाला है और मंडे से हमारे पास दोनों ही टाइम टेबल होंगे, यानी कि जो बच्चे अब सिक्स्थ में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी और जो फिफ्थ से सिक्स्थ में आए हैं उनके लिए भी हमारे पास टाइम टेबल होगा। ठीक है, तो पूरी क्लास को अच्छे से अटेंड करना है और साथ ही साथ ध्यान से पढ़ना भी है। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं बच्चों हम अपने क्विज के साथ और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्विज का क्या है हमारे पास। फर्स्ट है हमारे पास which of the following number is not a factor of twenty one। कौन सा नंबर यहाँ से फैक्टर नहीं है ट्वेंटी वन का, ये आपको बताना है। चलिए बताइए कौन सा फैक्टर नहीं है ट्वेंटी वन का। चलिए डन बच्चों। उसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास the greatest prime number between one to ten. One to ten के बीच में ग्रेटेस्ट प्राइम नंबर कौन सा होगा? कुछ कुछ ऐसा। चलिए बताइए इनमें से ग्रेटेस्ट प्राइम नंबर कौन सा होगा। चलिए डन। अब इनके आंसर्स देखेंगे एक बार। देखो फर्स्ट जो है हमारे पास है यहाँ पर which of the following is not a factor of twenty one। तो इन नंबर्स में से जो ट्वेंटी वन को डिवाइड नहीं करता वो 21 का फैक्टर नहीं है। तो वन तो सबको डिवाइड करता है, तो ये तो सबका फैक्टर है। सिक्स डिवाइड करता है 21 को, सिक्स हमारा डिवाइड नहीं करता, नॉट पूछा हुआ है। और टू भी क्या करता है, इसको डिवाइड टू नहीं करता, और इसका मतलब सेवन सिर्फ इसको डिवाइड करता है और सिक्स भी नहीं करता। तो इसका मतलब भाई यहाँ पर क्या आना चाहिए था, which of the following is a factor of 21 बनना चाहिए था। Which of the following is factor of 21, तो इसका मतलब कि यहाँ से जो सेवन है वो ही सिर्फ इसका फैक्टर है। वैसे वन और सेवन दोनों है इसके फैक्टर, वन तो सभी का ही होता है। तो अगर हम नॉट हटा दें यहाँ से, which of the following is a factor of 21, तो सेवन आएगा यहाँ से कि सेवन इसका फैक्टर है। नॉट को हटा देते हैं और वन तो सबका फैक्टर रहता ही है, तो फैक्टर है ये पूछा हुआ होगा इसमें। नेक्स्ट है हमारे पास the greatest prime number, greatest prime number between one to ten क्या होगा। Greatest prime number one to ten हमें पूछा हुआ है कि कौन सा नंबर है। तो प्राइम नंबर वो होते हैं जो बच्चों किसी की टेबल में नहीं आते। तो हमें यहाँ से देखो सेवन किसी की टेबल में नहीं आता, एट आता है, नाइन भी आता है और सिक्स भी आता है। तो यहाँ से सेवन है जो किसी की टेबल में नहीं आता, तो करेक्ट ऑप्शन है बच्चों यहाँ से ऑप्शन सेवन, ऑप्शन ए मतलब नंबर सेवन। इसके बाद बच्चों एक पोल कर लेते हैं और पोल में आप मुझे ये बताओगे कि कितने जो बच्चे हैं इस क्लास में जो सिक्स में प्रेजेंट है वो फिफ्थ से सिक्स्थ क्लास में आए हैं। ये आपको बताना है कि फिफ्थ से सिक्स्थ क्लास में जितने बच्चे आए हैं, मतलब नई क्लास है उनके लिए सिक्स्थ, ये आपको बताना है। तो अभी आपकी स्क्रीन पर बच्चों एक पोल आएगा, उसके थ्रू हमें पता चलेगा कि कितने बच्चे नए हमारी क्लास में आए हैं। चलिए डन बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ और हमारी क्लास है आज हमारे चैप्टर नंबर थ्री पर, जिसका नाम है PLAYING WITH NUMBERS. क्या नाम है जिसका? PLAYING WITH NUMBERS. तो इसमें बच्चों हमारे पास जो फर्स्ट है वो क्या है, हमारी जो एक्सरसाइज थी थ्री पॉइंट वन, उसका जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो हमारा रह गया था, तो पहले हम इसको कवर करेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो फर्स्ट देखो यहाँ से, यहाँ पर है मैच करना है कॉलम ए को कॉलम टू से, तो यहाँ पर है थर्टी फाइव। अब ये जो सारे ऑप्शंस है ना, इनमें से आपको देख के बताना है कि थर्टी फाइव क्या है। क्या थर्टी फाइव एट का मल्टीपल है? नहीं है। थर्टी फाइव सेवन का मल्टीपल है? हाँ भाई सेवन का मल्टीपल हो सकता है, क्योंकि हमारे पास क्या होता है, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव होता है। क्या होता है, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव होता है, इसका मतलब थर्टी फाइव सेवन का मल्टीपल है, ठीक है। उसके बाद है बच्चों फिफ्टीन, फिफ्टीन को मैच करना है, तो फिफ्टीन का भाई मल्टीपल ऑफ एट तो है नहीं फिफ्टीन, साथ ही मल्टीपल ऑफ सेवन भी नहीं है। फैक्टर ऑफ थर्टी जरूर है, थर्टी का फैक्टर है फिफ्टीन, क्योंकि थर्टी को डिवाइड कर देता है फिफ्टीन, ये हो जाएगा फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो इसका मतलब कि फिफ्टीन मैच करेगा हमारा डी से, फैक्टर ऑफ थर्टी। उसके बाद है सिक्सटीन बच्चों, अब 16 हमें पता है मल्टीपल ऑफ 8 है, क्योंकि अगर हम 8 टूज़ा कर दें तो 8 टूज़ा हमारे पास बन जाता है 16, और जो 16 है वो 8 का मल्टीपल हो गया, तो 16 को मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब 16 जो है 8 का मल्टीपल है, तो थर्ड को मैच कर देंगे ए से। उसके बाद है 20, 20 का हमें बताना है कि 20 क्या है, कहाँ क्या बच गया हमारा, यहाँ से 70 बचा है, उसके बाद 50 बचा है और हमारा 20 बचा है। तो हमें पता है कि देखो 20 जो है वो 20 का तो फैक्टर होता ही है, जो नंबर खुद रहता है वो 1 का और अपने आप का फैक्टर तो बनता ही है, तो इसका मतलब जो 20 है फैक्टर ऑफ 20 रहेगा, साथ ही साथ 25 जो है वो 50 का फैक्टर हो जाएगा, क्योंकि 50 को 25 क्या कर देता है, डिवाइड कर देता है। तो ये एक हमारा मैच क्वेश्चन था इसमें 3.1 एक्सरसाइज में, और साथ ही साथ एक क्वेश्चन लास्ट था क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इसमें हमें बताने थे all the multiples of 9 up to 100, 100 तक बताने हैं 9 के मल्टीपल्स। 9 के मल्टीपल्स का मतलब होता है बच्चों हमें टेबल्स लिखनी है एक तरह से। टेबल देखो 9 टेन ज़ा 90 तक खत्म हो जाती है टेबल, टेन ज़ा तक ही रहती है, लेकिन उसने 100 तक पूछा है तो 100 तक हम इसके मल्टीपल्स लिखेंगे। तो ये बन जाएगा हमारे पास 9 वन ज़ा 9, फिर हम लिखेंगे 9 टू ज़ा, ये हमारे पास हो जाएगा 18, फिर हम लिख देंगे 9 थ्री ज़ा, ये हो जाएगा 27, फिर हम लिखेंगे 9 फोर ज़ा, ये हो जाएगा 36, फिर हम लिखेंगे 9 फाइव ज़ा, ये हो जाएगा हमारे पास 45, फिर हम लिखेंगे 9 सिक्स ज़ा, ये हो जाएगा 54, फिर हम लिखेंगे 9 सेवन ज़ा, वो हो जाएगा 63, 9 एट ज़ा, वो हो जाएगा 72, 9 नाइन ज़ा हो जाएगा बच्चों हमारे पास यहाँ पर 81, 9 टेन ज़ा हो जाएगा हमारे पास 90, लेकिन 90 पे रुकना नहीं है अभी, उसने 100 तक कहा है, तो अभी हम 9 इलेवन ज़ा और कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 99 तक। तो ये सारे क्या हो गए, मल्टीपल्स हो गए अप टू 100, क्योंकि अब 12 ज़ा लेंगे तो वो 99 से ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें 100 से ज़्यादा तो लेना ही नहीं है, ठीक है, तो इसीलिए हम 11 तक निकाल कर इसके मल्टीपल्स को छोड़ देंगे। तो ये तो थी बच्चों हमारी एक्सरसाइज 3.1, और आई होप कि आपने ये एक्सरसाइज करी भी होगी अच्छे से, है ना, क्योंकि कल आप में से बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि हम सारे अपना होमवर्क करेंगे सिंसियरली। वो अलग बात है कि बहुत कम बच्चों ने भेजा कमेंट बॉक्स में, बट देखेंगे धीरे धीरे आप लोग कितना इंटरेस्ट से पढ़ते हो और कितना अपना होमवर्क सेंड करते हो। अभी तो आपने फिफ्थ के जस्ट एग्जाम दिए, तो मेरे ख्याल से अभी आप बच्चे छुट्टी के मूड में ज़्यादा हो, बट बच्चों धीरे धीरे हमें पढ़ाई अपनी करती रहनी चाहिए। उससे क्या फ़ायदा होगा कि जब अचानक हमारे एग्ज़ाम होते हैं या फिर हमारे जब एग्ज़ाम पास आते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं रहती, क्योंकि हमने तो थोड़ी थोड़ी पढ़ाई की होती है, ठीक है। तो इसीलिए जो भी आपका क्लास का टाइम है उस टाइम अपनी क्लास अटेंड किया करो, और जो भी आपको समझाया जाता है या जो भी काम दिया जाता है उसको किया करो, ठीक है।
चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास प्राइम एंड कंपोजिट नंबर। एक बच्चे ने पूछा हुआ था कि वन जो है नाइदर प्राइम है नोर कंपोजिट है तो क्या है, पूछा था ना एक बच्चे ने कमेंट बॉक्स में लिखा हुआ था। मैंने कल कहा था कि ना तो वन प्राइम है ना कंपोजिट है, तो प्राइम नहीं है कंपोजिट नहीं है, लेकिन होल नंबर है, वो नेचुरल नंबर है वो, ठीक है। प्राइम नंबर कंपोजिट नहीं है लेकिन होल नंबर है और नेचुरल नंबर्स है, ठीक है, नंबर है। उसके बाद है बच्चों प्राइम नंबर। प्राइम नंबर की जो डेफिनेशन है वो क्या होती है, the number other than other than one whose only factors are one and number itself. अब यहाँ पर भी क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि अदर देन वन मतलब कि वन को छोड़कर, ठीक है, वन को छोड़कर अगर उसके दो फैक्टर्स हैं, और दो फैक्टर कौन कौन से, एक वो नंबर खुद और दूसरा नंबर वन, ठीक है, वन वन नंबर, ये अगर उसके दो फैक्टर्स हैं तो वो क्या है, prime factor. Only two factor बोलते हैं इसको, क्योंकि हर एक नंबर का ये तो होता ही है, वन और नंबर खुद तो फैक्टर होते ही है, लेकिन जिनके सिर्फ ये दो हों वो प्राइम नंबर है, क्योंकि बाकी ऐसे नंबर है जिनके ये दो फैक्टर भी होते हैं और भी होते हैं, ठीक है। अब जैसे हम एक छोटा सा नंबर लिखते हैं यहाँ पर, वन तो लिख नहीं सकते, वन छोटा है लेकिन लिख नहीं सकते क्योंकि उसने बोला है कि अदर देन वन, वन को छोड़कर। तो अगर हम प्राइम नंबर्स की बात करें हमारे पास, तो प्राइम नंबर बच्चों हमारा टू है, जो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है ना वो टू है, वन तो है नहीं। और अगर कोई आपको कहे कि स्मॉलेस्ट इवन प्राइम नंबर कौन सा है बच्चों, तो वो भी टू ही है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर है वो है थ्री। वो इसलिए प्राइम है क्योंकि देखो इनके दो ही फैक्टर हैं। टू के अगर फैक्टर की बात करें तो एक तो वन है और इसका एक फैक्टर टू है। उसी तरह इसके फैक्टर की बात करें, एक तो वन है और एक थ्री है। उसी तरह अगर हम फोर लें तो फोर प्राइम नंबर नहीं है। फोर क्यों नहीं है प्राइम नंबर? क्योंकि फोर का फैक्टर वन है, टू है और नंबर इटसेल्फ मतलब फोर है, तो तीन फैक्टर्स हो गए इसके, तो ये हमारा प्राइम नंबर नहीं है। थ्री के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आएगा वो आएगा फाइव, उसके बाद आएगा सेवन, उसके बाद आएगा इलेवन, उसके बाद आएगा थर्टीन, और इस तरह से हमारे चलते रहेंगे। मतलब ऐसे नंबर्स जो किसी की टेबल में नहीं आते, जिनके सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर होते हैं, वो प्राइम नंबर्स होते हैं, याद रहेंगे। वैसे यहाँ से एक छोटा सा ये कंक्लूजन निकल कर आ रहा है कि अगर हम दो को छोड़ दें तो बाकी जितने भी प्राइम नंबर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं वो सारे के सारे क्या हैं, ऑड नंबर्स दिख रहे हैं हमें, है ना, ऑड नंबर्स दिख रहे हैं। तो आप मुझे एक बार जरा कमेंट बॉक्स में बताओ ऑड नंबर्स होते क्या हैं। अब मैंने कह तो दिया कि सारे ऑड दिख रहे हैं, बट पहले पता भी होना चाहिए ना कि ऑड नंबर्स होते क्या हैं और ऑड नंबर्स क्या यहाँ से दिख रहे हैं। आपको पता है कि ऑड नंबर्स क्या होते हैं? जल्दी से बताइए बच्चे, कमेंट बॉक्स में बताओ जल्दी से ऑड नंबर्स क्या होते हैं।
और नंबर्स क्या होते हैं? हाँ, कुछ बच्चे बता रहे हैं कि जो क्या है टू से डिवाइड नहीं होते वो ऑड नंबर्स होते हैं, या जिनके एंड में क्या हो, थ्री हो, फाइव हो, सेवन हो और वन हो, वो ऑड नंबर्स होते हैं। बाकी जिनके लास्ट में टू, फोर, सिक्स, एट और ज़ीरो हो वो क्या होते हैं, इवन नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ से प्राइम नंबर्स क्या हो जाएंगे, जिनके दो फैक्टर बनेंगे। उसके बाद है भाई कंपोजिट नंबर। बच्चों कंपोजिट नंबर होते हैं numbers having more than two factors, जिनके क्या होते हैं, दो से ज्यादा फैक्टर। ये दो तो रहेंगे ही नंबर इटसेल्फ और वन तो, लेकिन दो से ज्यादा फैक्टर हो तो वो कंपोजिट नंबर बन जाते हैं। जैसे कि हम एक एग्जाम्पल लिखें तो बच्चों जैसे नंबर फोर, नंबर फोर क्या है, एक कंपोजिट नंबर है, जैसे मैंने इसके यहाँ पर फैक्टर लिखे। उसके बाद है नंबर सिक्स, नंबर सिक्स के भी फैक्टर्स होते हैं और कौन-कौन से होते हैं, नंबर सिक्स का फैक्टर वन तो हो गया, सिक्स भी हो जाएगा, साथ ही साथ टू भी होगा और थ्री भी होगा, क्योंकि टू से भी डिवाइड हो जाता है सिक्स और थ्री से भी हो जाता है। उसी तरह सेवन हमारा क्या होगा, एक प्राइम नंबर, और अगर हम एट की बात करें तो एट हमारा होगा वन और एट तो है ही इसका फैक्टर, साथ ही साथ टू भी इसका फैक्टर हो जाएगा और फोर भी हो जाएगा, क्योंकि ये टू से भी डिवाइड हो जाता है और फोर से भी डिवाइड हो जाता है। ठीक है, चलो कंपोजिट और प्राइम के बीच का डिफरेंस पता चला। ठीक है, और अगर बच्चों आपसे कोई पूछे कि स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर बताओ तो स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर है हमारा फोर। ठीक है, सबसे छोटा जो कंपोजिट नंबर है वो क्या है, फोर है। ठीक है, याद रहेंगे ये चीजें। अच्छा, ये चीजें पता है मैं क्यों बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही बताती जा रही हूँ। आपकी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज आएगी ना, उसमें जो ट्रू फॉल्स दे रखे हैं वो इसी चीज पर बेस्ड है। तो अगर आपने ध्यान से सुन लिया इन चीज़ों को, फिर तो आप उनके आंसर बच्चे फटाफट से दे पाओगे, और अगर नहीं सुना, बातें करते रहे और चैट बॉक्स में चैटिंग करते रहे, फिर तो आप उनके आंसर नहीं दे पाओगे। ठीक है, तो एक बार और से बता दूं, प्राइम नंबर्स होते हैं जिनके दो ही फैक्टर्स होते हैं, एक वन और एक नंबर इटसेल्फ, और कंपोजिट होते हैं जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं, कि वन और नंबर इटसेल्फ तो होता ही है, उसके अलावा भी और फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, चलो उसके बाद है बच्चों हमारे पास वन यहाँ लिखा हुआ है, neither a prime number nor a composite, की ना तो प्राइम है ना कंपोजिट है। वैसे एक बच्चे ने पूछा था, प्यारे से बच्चे ने, कि वन फिर है क्या, तो भाई वन बच्चा नेचुरल नंबर है, वन एक नेचुरल नंबर है और साथ ही साथ वन एक होल नंबर भी है। ठीक है, ठीक है, अब अगर आप सुन रहे हो तो आपको पता लग गया होगा कि वन क्या है। उसके अलावा बच्चों आगे बढ़ते हैं, आगे है राइट, एग्जाम्पल नंबर फोर है ये आपकी बुक का, write all the prime numbers less than fifteen. Fifteen से लेस जितने भी प्राइम नंबर्स हैं वो हमें लिखने हैं। ठीक है, फिफ्टीन से लेस वाले हमें क्या लिखने हैं, प्राइम नंबर्स लिखने हैं। तो वन तो होता नहीं है प्राइम नंबर, स्टार्ट करेंगे हम टू से, टू के बाद आएगा थ्री, फिर उसके बाद फोर भी नहीं है, उसके बाद हम लिखेंगे फाइव, फिर सिक्स के भी फैक्टर्स होते हैं तो नेक्स्ट आ जाएगा सेवन, फिर उसके बाद एट, एट के भी फैक्टर होते हैं, नाइन भी किसी की टेबल में आता है, टेन भी आता है, तो नेक्स्ट नंबर आ जाएगा इलेवन का, ट्वेल्व भी आता है तो फिर आ जाएगा थर्टीन का, और फिर फोर्टीन भी आता है बच्चों, और फिफ्टीन भी आता है। ठीक है, तो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि सारे के सारे जो ऑड नंबर्स हैं वो प्राइम नंबर्स ही हों, क्योंकि देखो नाइन जो है, नाइन क्या है, एक ऑड नंबर है, लेकिन नाइन तो प्राइम नहीं है, नाइन के तो फैक्टर्स हैं। नाइन के फैक्टर कौन कौन से हैं, वन और नाइन तो है ही, साथ ही साथ थ्री की टेबल में भी आता है, तो नाइन ऑड है बट प्राइम नहीं है। उसी तरह और कोई नंबर नाइन और टेन तो इवन हो गया, इलेवन ट्वेल्व फिफ्टीन हो गया, जैसे हमारे पास फिफ्टीन क्या है, एक ऑड नंबर है लेकिन प्राइम नंबर नहीं है। तो ये मत सोच लेना कहीं से कि सारे के सारे जो ऑड नंबर्स हैं वो प्राइम नंबर्स ही हैं। ठीक है, ये वाली बात बिल्कुल नहीं सोचनी है। और ये भी नहीं सोचना कि सिर्फ ऑड नंबर्स ही प्राइम नंबर्स होते हैं, इवन भी होता है, हालांकि वो एक ही नंबर है इवन टू, बाकी नहीं है, बट फिर भी हम अगर ट्रू फॉल्स में पूछा जाए तो उसको फॉल्स ही करेंगे। ठीक है, ये हुआ हमारा एग्जाम्पल नंबर फोर। उसके बाद है हमारी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू। थ्री पॉइंट टू में आपको बताना है what is the sum of any two odd numbers, किसी भी दो ऑड नंबर्स का सम क्या होगा। अब वो आपसे ऐड करके नहीं पूछ रहा है कि कोई भी दो नंबर लेके मुझे बता दो कि जैसे मैंने लिया वन और थ्री तो इनका सम भाई फोर हो गया तो मैं यहाँ लिख दूंगी फोर। वो ऐसे नहीं पूछना चाह रहा, वो ये पूछना चाह रहा है कि जो सम आएगा दो ऑड नंबर्स का बच्चों वो ऑड आएगा या इवन आएगा। ये बात वो पूछना चाह रहा है कि दो नंबर जो हैं उनका सम ऑड रहेगा या इवन रहेगा। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे देखते हैं, अभी ऐड कर करके देखते हैं ताकि आपको याद रहे और आप इस चीज़ को भूले ना। Sum of two odd number, हमने एक ऑड नंबर ले लिया वन और एक ऑड नंबर ले लिया हमने थ्री, तो इनको ऐड किया तो बच्चों फोर बन गया। और अगर आपको पता है नंबर्स के बारे में तो आपको पता होगा कि ये एक इवन नंबर है। ठीक है, कैसा नंबर है ये, एक इवन नंबर है। उसी तरह हमने ले लिया थ्री और एक और ऑड नंबर फाइव ले लिया, इनको ऐड करेंगे तो ये एट बन गया। ये एट भी क्या है हमारे पास, इवन नंबर है। एट भी क्या है, इवन नंबर है। उसके बाद हमने नेक्स्ट लिया फाइव और उसमें सेवन ऐड कर दिया तो फाइव और सेवन ऐड होकर बने बच्चों ट्वेल्व, ये भी क्या है, एक इवन नंबर है। तो मतलब तीन तो हमने एग्जाम्पल ले लिए और देखो तीनों में ही क्या बन रहा है, इवन बन रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, sum of two odd number is even number. क्या लिखेंगे हम यहाँ पे इसका answer, sum of sum of two odd numbers, odd number जो होंगे उनका सम क्या होगा, sum of two odd numbers is even number, उनका सम क्या होगा, इवन नंबर होगा। ठीक है, उसके बाद है बच्चों बी पार्ट। बी पार्ट में क्या होगा, पूछा है कि इवन नंबर, अगर दो इवन नंबर्स को हम ऐड करें तो उनका सम क्या होगा। तो यहाँ पर भी आपको ऐसे देखो रटने की जरूरत नहीं है कि हम बैठ के रटे कि इवन का इवन होगा या ओड का ओड होगा, बैठ के ऐसे हिल हिल के बच्चे लर्न करते हैं ना खूब सारा, कुछ भी ऐसा करने की जरूरत नहीं है। नंबर ले लो दो इवन और ऐड करके देख लो, और कभी भी एक नंबर पर ट्रस्ट मत करो, हो सकता है बाय चांस वो आ जाए जो आप चाह रहे हो, तो कम से कम दो तीन नंबर लेकर ट्राई करो। अब जैसे दो इवन नंबर ले लेते हैं हम, हमने लिया टू और दूसरा इवन नंबर लिया हमने फोर, ये बन गया हमारे पास सिक्स। फिर हमने एक और इवन नंबर लिया फोर और एक नंबर ले लिया सिक्स, ये ऐड होकर बन गया टेन। फिर हमने मान लो एक सिक्स ले लिया और आगे हम एट ले लेते हैं, ये बन जाएगा फोर्टीन। तो हर बार इवन नंबर को ऐड करने से इवन नंबर ही बन रहा है। देखो फर्स्ट में भी इवन बना, सेकंड में भी क्या बना, इवन नंबर बना, और थर्ड में भी क्या बना, इवन नंबर ही बना। तो एक में हो सकता है गलती हो जाए, दो में तीन में तो नहीं हो सकती ना। तो इसीलिए sum of two even number is even. क्या होता है, दो इवन नंबर्स का सम क्या होता है बच्चों, इवन होता है। तो हम यहाँ लिख देंगे इसके बी के आंसर में सम ऑफ, क्या लिखेंगे, sum of two even numbers are even. Sum of two even numbers are even, कि दो इवन नंबर जो हैं उनका सम भी इवन रहता है। ठीक है, उसके बाद है भाई बच्चों हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि ट्रू फॉल्स मैंने बताया ही था कि मैं कंपोजिट और प्राइम को इसीलिए बहुत अच्छे से धीरे धीरे बता रही हूँ क्योंकि उससे रिलेटेड हमारे पास है ट्रू फॉल्स इस एक्सरसाइज में। तो अब आप बच्चों का काम आ गया, क्या काम आ गया है कि आप बच्चे अब कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपका किस आंसर का मतलब किसका क्वेश्चन का आंसर ट्रू है और किसका फॉल्स है। ठीक है, तो फर्स्ट है इसमें state whether the following statements are true और फॉल्स। ये बताइए कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ से ट्रू है या फॉल्स है, ये बताना है। तो फर्स्ट है यहाँ से बच्चों, the sum of three odd numbers is even. जो तीन नंबर्स हैं उनका जो सम है वो इवन होता है। अब देखो यहाँ पर हम अपना पिछला भी जो हमने एग्जाम्पल लिए थे उसको हम याद कर सकते हैं। मतलब याद करना का मतलब ये नहीं कि रट सकते हैं, मतलब अपना ध्यान में रख सकते हैं कि हमने दो ऑड नंबर्स को ऐड किया था तो इवन बना था। जैसे मान लो हमने वन और थ्री को ऐड किया तो ये एक इवन नंबर बन गया। और बच्चे जब आप इवन में ऑड नंबर ऐड करते हो ना, मान लो आपने एक ऑड नंबर ऐड कर दिया तो वो हमेशा क्या बनेगा, ऑड नंबर ही बनेगा। मतलब तीन ऑड नंबर को ऐड करने से क्या बनेगा, ऑड नंबर ही बनेगा। तो आप चाहो तो अपनी पिछली बात से रिलेट कर सकते हो कि दो ऑड नंबर ऐड होकर इवन बनेंगे, या फिर आप सीधा ऐड करके देख सकते हो तीन ऑड नंबर्स को, आपको पता लग जाएगा। ये है पाँच, और तीन आठ और एक नौ, तो ये क्या बन गया, ऑड नंबर। इसका मतलब ये वाली स्टेटमेंट हमारी क्या हो गई, फॉल्स हो गई। ये वाली स्टेटमेंट हमारी क्या हो गई, ये फॉल्स हो गई। ये फर्स्ट वाला फॉल्स है। सेकेंड में बच्चों, the sum of two odd numbers and one even number is even. ये भी अभी हमने देखा था कि सम ऑफ टू, देख लेते हैं अभी दोबारा देख लेते हैं। Sum of two odd number, मान लो हमने दो ऑड नंबर लिए, एक वन लिया और एक थ्री लिया, और इसमें बच्चों एक इवन नंबर ऐड कर दिया, मान लो फोर ऐड कर दिया, तो यहाँ पर ये हो जाएगा फोर प्लस फोर और ये बन जाएगा एट। तो दो ऑड नंबर ऐड होने से एक इवन बनता है, तो इवन में बच्चों ऑड ऐड करोगे तो ऑड बनेगा, इवन में इवन ऐड करोगे तो ऑब्वियसली इवन बनेगा। तो इसका मतलब हमारी जो ये बी स्टेटमेंट है ये क्या है, एक तरह से ट्रू है। ये क्या है, ट्रू है भाई। ये बिल्कुल सही कह रहा है कि अगर हम दो ऑड नंबर में एक इवन ऐड कर दें तो वो क्या बन जाता है, इवन बन जाता है। ठीक है, उसके बाद है बच्चों हमारे पास C part, the product of three odd number is odd number, कि जो तीन नंबर है उनका जो प्रोडक्ट है वो ऑड नंबर होता है, ये हमें बताना है। तो हम एक नंबर ले लें वन, इसको मल्टीप्लाई कर दें थ्री और फाइव, तीन नंबर हो गए जिनको मल्टीप्लाई करना है। ये मैंने ब्रैकेट लगा दी है, आप चाहो तो मल्टीप्लाई का साइन लगा सकते हो। तो ये थ्री फाइव से बच्चों आ गया फिफ्टीन, तो मतलब तीन नंबर्स का प्रोडक्ट क्या आ गया फिफ्टीन, और फिफ्टीन क्या है, एक ऑड नंबर है। इसके अलावा हम मान लो कोई और एग्जाम्पल लें, हमने लिया थ्री, हमने लिया फाइव, हमने लिया सेवन, तो थ्री फाइव ज़ा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और फिफ्टीन सेवन ज़ा कितना होता है वन हंड्रेड फाइव, तो वन हंड्रेड फाइव क्या है, एक ऑड नंबर है। ठीक है, तो तीन नंबर्स का, तीन ऑड नंबर्स का प्रोडक्ट क्या होता है, ऑड नंबर होता है। तो ये बिल्कुल क्या है हमारे पास, ट्रू है। ये क्या है हमारे पास, बिल्कुल ट्रू है। उसके बाद है बच्चों हमारे पास इसका D part, if an even number is divided by two the quotient is always odd number. कि अगर हम इवन नंबर को टू से डिवाइड कर दे, इवन नंबर को, इवन नंबर होते ही वो है जो टू से डिवाइड हो जाए, तो टू से डिवाइड होकर क्वोशेंट इवन ही आएगा, ऑड नहीं आएगा। ठीक है, तो एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे हमने एट को बच्चों डिवाइड किया टू से, ठीक है, एट को हम टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा फोर, और फोर हमारे पास इवन नंबर है, फोर ओड नहीं है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ से फॉल्स हो जाएगी। क्या हो जाएगी ये स्टेटमेंट, फॉल्स हो जाएगी। उसके बाद है next, all prime numbers are odd numbers. ये वाली लाइन मैंने बताई थी आपको कि सारे के सारे प्राइम नंबर्स ऑड नहीं होते, तो हम क्या लिखेंगे, फॉल्स। सारे के सारे नहीं होते, टू जो है वो इवन प्राइम नंबर है। हम क्या लिख सकते हैं, ब्रैकेट में लिख देती हूँ मैं यहाँ पर एक्सेप्ट टू, सारे के सारे हैं ऑड लेकिन टू को छोड़कर, अगर टू को शामिल किया जाए तो फॉल्स है ये स्टेटमेंट।
Prime numbers do not have any factors. अब प्राइम नंबर के क्या कोई फैक्टर्स नहीं होते? बताओ, अभी मैंने आपको बताया था कि प्राइम नंबर्स के कोई फैक्टर नहीं होते क्या? ये भी सरासर क्या है, फॉल्स है। अभी तो हम इतनी सारी बातें करी हैं कि प्राइम नंबर के दो फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। क्या बात करी है कि दो फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन होता है और दूसरा नंबर इटसेल्फ होता है, ठीक है। तो कुछ बच्चों को लगता है कि ये कोई फैक्टर है नहीं, इसीलिए वो इसमें बहुत सारे बच्चे ट्रू लिख भी देते हैं, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि नो फैक्टर पूछा हुआ है ना, डू नॉट हैव फैक्टर, तो वो फैक्टर है भाई, दो फैक्टर हैं ये, वन और नंबर इटसेल्फ, ठीक है। उसके बाद sum of two prime number is always even, कि जब हम दो प्राइम नंबर को ऐड करें तो क्या वो हमेशा इवन रहेगा? तो ऐड करके देख लेते हैं बच्चों, sum of two prime numbers is always even, करके देखें। अ, दो प्राइम नंबर ले लिए हमने, टू प्लस फाइव, ये आ जाएगा बच्चे सेवन। तो सेवन तो हमारे पास ऑड नंबर है, सेवन क्या है, ऑड नंबर्स है। उसके अलावा हम प्राइम नंबर ले लेते हैं फाइव और सेवन, फाइव और सेवन को लिया तो हमने ज़रूर ये टू आ गया, चलो इवन इस केस में आ गया। और हम ले ले, मान लो हमने ले लिया थ्री और हमने ले, ले, ले लिया टू, तो ये बन गया फाइव, ये भी क्या है, ऑड है। तो उसने कहा है कि क्या ऑलवेज इवन होता है? ऑलवेज तो नहीं हुआ, दो बार तो ऑड आ गया हमारा, तो हम इसको क्या लिख देंगे, फॉल्स लिख देंगे। तो जब भी आप ऐसे बच्चों ट्रू फॉल्स के केस में आप कहीं भी अटको ना, तो एक छोटा सा एग्जाम्पल उठा लो, उस एक्स, उस एग्जाम्पल से आपको पता लग जाएगा कि जो आप ट्रू लिख रहे हो वो ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। उसके बाद जी के बाद पहुंचते हैं आगे एच पर, two is the only even prime number, जो टू है वो ओनली इवन प्राइम नंबर है, तो बच्चे ये ट्रू है, टू ही एक ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन है, बाकी सब क्या है, ऑड है। उसके बाद all even numbers are composite number, कि जो सारे के सारे इवन नंबर हैं क्या वो कंपोजिट नंबर है? ऐसा भी नहीं है, सारे के सारे इवन नंबर कंपोजिट नहीं है, ये भी क्या है, फॉल्स है। क्योंकि इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो बच्चों टू है ना, टू, टू एक इवन नंबर है बट टू कंपोजिट तो नहीं है, टू तो हमारे पास क्या है, प्राइम नंबर है। तो इस टू ने यहाँ भी सिचुएशन को फॉल्स बना रखा है, मतलब पीछे वाले उसमें और यहाँ भी। The product of two even number is always even, ये देखना पड़ेगा। दो ले लो एक, इसको मल्टीप्लाई कर दो दूसरे इवन नंबर चार से, इसका प्रोडक्ट आ जाएगा आठ। फिर आप फोर लो, फोर को मल्टीप्लाई कर दो सिक्स से, ये बन जाएगा ट्वेंटी फोर, ये भी क्या है, इवन नंबर है। उसके बाद हम सिक्स ले लें, सिक्स को टेन से मल्टीप्लाई कर दें, ये आ जाएगा सिक्सटी, ये भी क्या है, इवन नंबर है। तो product of two even numbers is always even, तो हम इसको क्या लिखेंगे, ट्रू लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ट्रू लिखेंगे कि हाँ दो जो इवन नंबर्स हैं उनका प्रोडक्ट क्या होता है, इवन ही होता है, ठीक है।
चलिए ये हुए हमारे जे तक ट्रू फॉल्स। उसके बाद बढ़ते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास the number 13 and 31 are prime numbers. अब उसने बता रखा है हमें कि 13 और 31 क्या है, प्राइम नंबर्स हैं। Both these number have same digit 1 and 3, दोनों में ही क्या है, दो डिजिट हैं, वन और 3, एक को 13 लिख दिया, एक को 31 बना दिया। अब वो कह रहे हैं कि find such pairs of prime number up to 100, 100 तक ऐसे ही पेयर्स बताओ हमें जो पेयर में प्राइम है। जैसे कि 1 और 3 है तो 13 भी प्राइम है और उससे बनने वाला 31 भी प्राइम हो गया। तो ऐसे और बताने हैं, तो जल्दी से बताओ जरा कमेंट बॉक्स में, और कोई किसी के ध्यान में आ रहा हो ऐसा कोई नंबर जो कि दोनों तरह से हमारा प्राइम है, कमेंट बॉक्स में बताओ जल्दी जल्दी बताओ जरा जल्दी से, कोई और ऐसा जो आपके माइंड में आ रहा हो कि भाई वो हम ऐसे लिख दें तो भी प्राइम है, वैसे लिखे तो भी प्राइम है, कौन सा है? मेरे ख्याल से तो बच्चा हमारा है 17 और 71, ये दोनों ही तरह से क्या है, प्राइम है। उसके अलावा 37, 73, उसके अलावा 79 और 97, ये तीन पेयर तो हो गए। इसके अलावा आपको लगता है कोई और पेयर है तो वो आप मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ये तीन पेयर तो मैंने बता दिया आपको, 17, 71, 37, 73 और 79 और 97। इसके अलावा कुछ और है तो वो आप मुझे बताओगे, ठीक है। बताना पक्का ढूंढ के, एक से लेकर 100 तक बताने हैं आपको, ऐसे ही पेयर मजेदार से, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों मेरे पास question number 4, write down separately the prime and composite number less than 20। 20 से लेस बताने हैं हमें प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स, अलग अलग बताने हैं, प्राइम अलग बताने हैं और कंपोजिट अलग बताने हैं, कंपोजिट नंबर जो है वो अलग बताने हैं। तो भाई प्राइम नंबर में तो बच्चों हमारा आ जाएगा 2, 3, 5, 7, 11, 13, 15 होगा नहीं, 17 और 19, ये तो आ गए प्राइम नंबर। कंपोजिट में बनेगा हमारा 4, उसके बाद 5 है नहीं, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 16 और 18 और 20 लें तो 20, लेस देन की बात करें तो चाहे 20 हटा दो। तो ये सारे नंबर्स क्या हो गए, कंपोजिट नंबर्स, और ये हमारे क्या हुए, प्राइम नंबर्स, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास, what is the greatest prime number between 1 and 10। 1 और 10 के बीच में सबसे बड़ा प्राइम नंबर।
तो हम देख लेते हैं प्राइम नंबर है कौन कौन से वन और टेन के बीच में। एक तो है बच्चों टू यहाँ से, दूसरा है थ्री, फिर है हमारे पास फाइव, फिर है हमारे पास सेवन। तो ये है प्राइम नंबर वन और टेन के बीच में। तो इसमें सबसे बड़ा पूछा हुआ है बच्चों, तो सबसे बड़ा कौन सा है? सेवन। कौन सा है सबसे बड़ा? सेवन। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं ग्रेटेस्ट प्राइम नंबर, क्या लिख सकते हैं? Greatest prime number is seven. Greatest prime number जो है वो क्या है? सेवन है। वन और टेन के बीच तक के बताने, आगे वाले नहीं बताने, आगे तो और भी ज्यादा है, लेकिन वन और सेवन तक बच्चे सेवन है। यहाँ पर जो बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं ना, वो करते हैं कि यहाँ पर नाइन भी लिख देते हैं। नाइन बच्चे प्राइम नंबर नहीं है। नाइन क्यों नहीं है प्राइम? क्योंकि नाइन तो थ्री के टेबल में आता ही है, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, तो नाइन तो हमारा एक कंपोजिट नंबर है, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास express the following as a sum of odd prime numbers, कि जो ये नंबर्स दे रखे हैं ना, इनको दो नंबर में तोड़कर लिखना है। मतलब 44 को दो पार्ट में तोड़ दो और वो दोनों नंबर की दो कंडीशन है, एक तो ये कि वो प्राइम होने चाहिए और दूसरा ये कि वो ऑड भी होने चाहिए, ऑड प्राइम नंबर्स होने चाहिए। 44 को ऐसे लिखना है। तो अगर हम बात करें, वैसे बहुत सारे तरीके लिखने का, ऐसा नहीं है कि जो मैं लिखूंगी वो ही सिर्फ एक तरीका होगा, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि वो तरीका एक तरीका है और भी है, वो आप ढूंढ कर कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि मैम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। बताएंगे ना सभी? चलो फिर मैं बता देती हूँ एक तरीका, बाकी सब आप अपने अलग अलग बताएंगे, ठीक है, अलग अलग बताएंगे। तो 44 को हम लिख सकते हैं बच्चे थ्री प्लस फोर्टी वन, ये मैंने अपना लिख दिया थ्री प्लस फोर्टी वन, आप अपना भी लिख सकते हो कुछ और जो आपके माइंड में आ रहा हो। बी का लिख देंगे हम थर्टी सिक्स को लिख देंगे बच्चे हम थर्टी वन प्लस फाइव, ठीक है। सी को लिखेंगे ट्वेंटी फोर है ना, तो ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं हम नाइनटीन प्लस फाइव, ऑड भी होने चाहिए प्राइम भी होने चाहिए, दोनों कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है। डी में हम लिखेंगे बच्चे एटीन, तो ये आ जाएगा हमारे पास थर्टीन प्लस फाइव, तो थर्टीन प्लस फाइव क्या बन गया, ऑड बन गया, ठीक है। अब देखो एक इसका बता देती हूँ, थर्ड एटीन का ही बता देती हूँ, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इलेवन प्लस सेवन, एक का तो मैंने बता दिया, ऐसे और भी बन सकते हैं। इलेवन प्लस सेवन भी क्या होता है, एटीन ही होता है, तो इलेवन भी हमारा ऑड प्राइम नंबर है और सेवन भी हमारा ऑड प्राइम नंबर है, ठीक है। ये हुआ क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आगे बढ़ते हैं। आगे बच्चों हमारे पास give three pairs of prime number whose difference is two. दो प्राइम नंबर लिखने हैं जिनका डिफरेंस पेयर में लिखने हैं, मतलब जिनका डिफरेंस क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए, लगातार वाले, ठीक है। ट्विंस प्राइम भी बोलते हैं इनको। जैसे थ्री लिखा मैंने और फाइव लिखा, देखो थ्री और फाइव दोनों ही क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, और साथ ही साथ अगर इन दोनों का डिफरेंस करें बच्चों तो डिफरेंस इनका क्या है, टू है।
ठीक है। फिर है हमारे पास फाइव और सेवन, तो फाइव और सेवन भी क्या है, दो प्राइम नंबर है और इनका डिफरेंस भी कितना है, टू है। इनका डिफरेंस भी कितना है, टू है। उसी तरह और हम ले लें सेवन और नाइन मत ले लेना क्योंकि nine again is not a prime number. आप ले सकते हो इलेवन और थर्टीन ले सकते हो आप, ठीक है। इलेवन और थर्टीन का भी डिफरेंस कितना है, टू है। ये तो मैंने स्टार्टिंग से लिए छोटे छोटे, कुछ बच्चे जो शरारती होते हैं वो और बड़े भी लेते हैं, कुछ ऐसे लेते हैं फिफ्टी थ्री और फिफ्टी वन, उन दोनों का डिफरेंस भी टू है। तो आपकी मर्जी है कितने भी लीजिए। उसने तो ये कहा है कि पेयर बताओ थ्री जिनका डिफरेंस टू हो, तो जितना आप इमेजिन कर सकते हो, जितना सोच सकते हो, उतना नंबर आप लिख देना, ठीक है। तो ये बना क्वेश्चन नंबर सेवन। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Which of the following numbers are prime numbers, यहाँ से बताना है कि कौन से प्राइम नंबर्स हैं बच्चे। तो ट्वेंटी थ्री हमें पता है किसी के टेबल में नहीं आता, तो प्राइम नंबर्स की बात करें तो प्राइम नंबर्स हो गए हमारे twenty three. Fifty one prime number नहीं है क्योंकि फिफ्टी वन को हम लिख सकते हैं सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन होता है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बन जाता है फिफ्टी वन, यानी कि इसके फैक्टर और भी हैं। थर्टी सेवन भी क्या है, प्राइम नंबर है क्योंकि ये भी किसी की टेबल में नहीं आता। थर्ड ट्वेंटी सिक्स जो है बच्चे वो कंपोजिट नंबर है क्योंकि ये पता है कि हमें थर्टीन टू ज़ा क्या होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है। तो प्राइम नंबर्स की बात करें तो दो हो गए हमारे पास, ट्वेंटी थ्री और थर्टी सेवन। और अगर कहे इसी में से कि बताओ कंपोजिट नंबर्स कौन कौन से हैं, तो बच्चे कंपोजिट नंबर्स हैं यहाँ से हमारे फिफ्टी वन और ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। क्या है, फिफ्टी वन और ट्वेंटी सिक्स। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। अभी और भी क्वेश्चन रहते हैं इसके, लेकिन वो हम अपनी करेंगे नेक्स्ट क्लासेस में। अब फटाफट से बच्चे हम यहाँ से लेंगे क्विज के क्वेश्चंस। क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following number is not a multiple of six. यहाँ से कौन सा सिक्स का मल्टीपल नहीं है ये आपको बताना है। Which of the following number is not a multiple of six, मतलब सिक्स का मल्टीपल नहीं है। डन। अब नेक्स्ट देखते हैं, which of the following number is composite. यहाँ से कौन सा नंबर कंपोजिट है ये बताना है।
चलिए डन बच्चों, अब इनका आंसर देखेंगे। देखो कौन सा मल्टीपल नहीं है सिक्स का, तो ट्वेल्व तो है, क्योंकि क्या होता है सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, सिक्स थ्री ज़ा एटीन होता है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। तो इसका मतलब ट्वेंटी वन जो है वो सिक्स का मल्टीपल नहीं है। साथ ही साथ नेक्स्ट कौन सा यहाँ से कंपोजिट नंबर है, तो नाइनटीन हमारा क्या है, प्राइम नंबर है, ट्वेंटी थ्री भी प्राइम नंबर है और ट्वेंटी नाइन भी प्राइम नंबर है। तो सिक्स हमारा यहाँ से क्या है, कंपोजिट नंबर है। सिक्स क्या है यहाँ से, कंपोजिट नंबर है। तो करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ से ऑप्शन सी। तो बच्चों ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने डिस्कस किए अपने एक्सरसाइज 3.1 के कुछ क्वेश्चन और साथ ही साथ हमने डिस्कस किए अपने एक्सरसाइज 3.2 के भी क्वेश्चन और हमने करे इसके क्वेश्चन नंबर वन टू एट करे और बाकी हमने सीखा प्राइम नंबर्स के बारे में और कंपोजिट नंबर के बारे में और बाकी जो क्वेश्चंस है उनको हम करेंगे अपनी अगली क्लास में, ठीक है। और अगली क्लास भी हमारी इसी चैप्टर पर होगी, PLAYING WITH NUMBERS पर। बट मंडे से आपको अपना टाइम टेबल देखना है, ठीक है। टाइम टेबल बच्चों ये है इवनिंग का, शाम का, यानी कि जो बच्चे नए आए हैं ना अभी, तो उनके लिए ये टाइम टेबल है। तो उनके बच्चों चार बजे से क्लासेस लगनी शुरू हो जाएंगी, शाम चार बजे आपकी इंग्लिश की क्लास होगी, पाँच बजे सोशल साइंस की, छः बजे साइंस की और सात बजे आपकी Maths की क्लास होगी, ठीक है। तो ये टाइम टेबल आप ध्यान से नोट कर लो, ये आपको दिख ही रहा है साइंस और Maths का, इसके अकॉर्डिंग आपको अपनी क्लास लगानी है। वैसे आपकी छः बजे जैसे आज Maths की क्लास है तो आपके मंडे से जो है छः बजे वो साइंस की क्लास होगी और सात बजे आपकी Maths की क्लास होगी, ठीक है। ये उन बच्चों के लिए है जो अभी फिफ्थ से सिक्स्थ क्लास में आए हैं और जिनके एग्जाम होंगे बच्चों ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, मतलब अगले साल जिनके एग्जाम होंगे, अभी अभी जो सिक्स्थ क्लास में आए हैं। अब जो बच्चे कुछ ऐसे भी हैं मान लो जिनके किसी भी वजह से एग्जाम नहीं हो पाए और अभी भी सिक्स्थ क्लास में हैं, ठीक है, एग्जाम हुए नहीं है, उनके होने चाहिए थे ट्वेंटी वन में, बट कोविड और ये जो सब बीमारियां फैली हुई है उनकी वजह से नहीं हो पाए, तो उनके लिए जो क्लास लगेंगे बच्चों वो सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे तक लगेंगी। मतलब नौ बजे होगी उनकी साइंस की क्लास, दस बजे Maths की क्लास और ग्यारह बजे सोशल साइंस की क्लास। वैसे आप इस क्लास को भी अटेंड कर सकते हो क्योंकि पढ़ाया तो सिक्स्थ का ही जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए अपनी सारी क्लासेस बच्चे ध्यान से अटेंड करनी है, बहुत अच्छे से पढ़ना है और साथ ही साथ भाई बीमारियों से ज़रूर बचे रहना है, ठीक है। तो अपना जो भी आपका डाउट हो वो आप कमेंट बॉक्स में सेंड कर सकते हैं ताकि आपके कमेंट बॉक्स में हम देखें और पता लगा सकें कि आप बच्चों की क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो बच्चे पढ़ते रहिए, डेली अपनी क्लास अटेंड करते रहिए और टाइम टेबल को ज़रूर नोट कर लेना, नहीं तो आपको फिर मंडे को ये शिकायत रहेगी कि मैम पता ही नहीं चला कितने बजे क्लास थी, ठीक है। तो चलो इसमें इवनिंग का एक बार और दिखा देती हूँ। ये इवनिंग का टाइम टेबल है, स्क्रीनशॉट चाहो तो ले लो इसका जल्दी से। और ये है हमारा बच्चे मॉर्निंग का टाइम टेबल, ठीक है। तो मिलेंगे हम अपनी मंडे की क्लास में और सबको पहुंचना है तो टाइम से। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।